सरसो मैं हूँ पूजा और पुझाज किचन में आपका स्वागत हूँ अधा किलो डशिया लेंगे और लिगा हम शर्सो बेखाइभे स्...? सरसों हमें कच्ची कच्ची ही लेनी है और इसके डंठल को हम चीर के और काट लेंगे अब हम तीनों चीजों को काट लेते हैं मैं इसमें मेथी नहीं डालूंगी अगर आप चाहे तो थोड़ी सी मेथी भी डाल जकते हैं 100 g के लगबंग and इसकी डंठल हम छील लेंगे और इसकी कटिक कर लेंगे इसके जितने भी कच्चे-पते हैं वो निकान लेंगे और ज्यादा बड़े पत्ते जो हैं पके हुए पत्ते हम उन्हें अलत करदेंगी और सिर्फ इसमें हम डंठल और कच्चे-कच्चे पत्ते ही इनकी कटिंग कर देंगे और डंठल का स्वाद काफी अच्छा आता है सर्सो के साग में इसलिए हमें डंठल यूज करने चाहिए लेकिन इसके छिलके जो है इसे छील लेना चाहिए उसके बाद इसकी कटिंग करने चाहिए इस सर्सो की हमने कटिंग कर ली है काट लिया है इसे और ऐसे ही मैंने पत्वे और पालग को भी काट लिया है अब इन्हें अच्छे से वाश कर लेते हैं सबसे पहले हम कूपर में एक ब्लास पानी डालेंगे इसी में इस सर्सो पह और पालग भी डाल लेते हैं इसमें हम अद्रक चोप करके डाल देंगे और हरी मिर्च मैं यहां चार पाच हरी मिर्च ले रही हूँ वो भी काटके हम डाल देते हैं अगर आप चाहे तो इसमें लहसन डाल सकते हैं लेकिन मैं लहसन अभी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं छोक जब लगाऊंगी तब उसमें लहसन का यूज़ कर दूँगी ताकि अगर जो लहसन नहीं खाता उसके लिए भी हम तयार कर सकें अब इसमें हम डालते हैं नमक और यहां मैं बिलकुल थोड़ी सी हल्दी का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं बिना हल्दी की कुछ नहीं बनाती थोड़ी सी डालती हूँ इसलिए मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल रही है और अब हम इस पे ढखकन लगाते हैं और दो सीटी लगा लेते हैं फ्रेंट अब ये साग से अबल शुका है और इसे हम अच्छे से दोड़ते हैं गैस पे हम चालू कर देते हैं गैस को और इसे गोड़ते हैं या तो आप hand blender की help से भी इसे घोट सकते हैं या फिर आट से इसे गैस को चालू करके और इस तरह से घोटते रहें ताग घोट गया है और इसे आप चाहें तो hand blender से भी ठंडा करके फेले घोट सकते हैं और उसके बाद अच्छे से उबार लें और अब इसे में हम डालते हैं दो चम्मच हम मक्की काटा लेंगे और इसे हम पानी में घोल लेते हैं कि इसमें एक भी गुठली ना रहे हैं एक भी लंप्स ना रहे हैं और इसे अब हम धीरे धीरे करके साग में डाल देते हैं फ्रेंट में साग को थोड़े अलग तरीके से बनाती हूँ और इसमें मैं चाच डाल रहे हूँ आधी कटोरी बटर मिलक है और इसे हम डाल के इसमें साग में और इसे चलाते रहेंगे और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे अब जो हमने इसमें मक्य का आटे का आलन दिया है उसे और जो चाच डाली है उसे हम अच्छे से पकने देते हैं और इसे हम लोग लेंपे पकाएंगे इसे जितना चाहें उतना घोट सकते हैं मेरे घर में यह ज्यादा घुटा हुआ पसंद करते हैं खड़ा खड़ा नहीं पसंद करते हैं अगर आपको खड़ा खड़ा साग पसंद है तो आप उतना ही घोटे है फ्रेंड हम घी डालेते हैं और घी में ही हम छोक लगाएंगे प्रेंट हम सबसे पहले डालते हैं की और दीडा अद्रक लहसुन और हरी मिर्च डाल देते हैं अब इसमें ग्रेट किये हुए टमाटर डाल देते हैं मैंने दो प्याच लिये थे और तीन टमाटर को ग्रेट कर लिया है वन फॉर्ट चमज हम कश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं वन फॉर्ट चमज के में लाल मिर्च डाल какую हुए ह। लाल मेट डाल रही हूँ, अगर आप हरी मेट ज़्यादा मातरा में डाल लें, तो इसे आप अवाय भी कर सकते हैं, प्रेंड अब इसमें घी छोड़ दिया है, तो साग बिल्गुल तयार है, और इसे हम बटर डाल के खाएंगे मक्य की रोटी के साथ, जो कि बहुत ही और इसे आप भी जरूर ट्राइक करें, अगर वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज लाइक करें, शियर करें, और सब्स्क्राइब जरूर गरें, थैंक्यू फोर वच्छिंग मैं वीडियो